हेलो गाई स्वागत आपका टेक्दिक्षी चैनल पर आप इसे नहीं आप इसे देखने आयो तो वहाँ से नजरे हटाओ यहाँ पर देखो तो गाईज आज मैं शेयर करूँगा ओपो एन को बर्ट्स के रिव्यू मैं इसे कम से कम 7-8 दिन से यूज कर रहा हूँ और गाईज इससे पहले TWS जादा यूज नहीं कर रहे है और मुझे लगा गया लेकिन सीरियसली गाईज और यह देखो इसे कुछ भी नहीं हुआ अभी तक ठीक है बिल्कुल ठीक है एक सेकंड बस एक स्क्रैच पढ़ गया था यहाँ पर यह देख रहे हो यहाँ की साइट देखो यह गये हलका सा इस साइट कुछ ममदलब गड़ा सा तो नहीं काला काला हो गया वह पड़ा ना जब तो इस वज़े से हो गया बाकी ओवर ओल देखा जाए तो गाईज बिल्कुल सेफ है और बिल्कुल सही साउंड कर रहे है तो यह बताना चारता कि पहली बात तो बिल्ड इसकी चेक होई गई ले देखे कि भाई उपर से फर्स्ट फ्लोर से गिर गया यानि मजबूत है कुछ हुआ नहीं सब चीज सही टकाटक एकदम जवर्दस चल रहे है मज़ा आ गया तो यही चीज़ आज मैं शेयर करूँगा खासकर मैं यह बताऊँगा कि मैंने तो इसे 800 रुपे में खरीदा है और क्या 800 रुपे में value for money है या नहीं क्योंकि guys जो TWS है न मैं उसे ज़्यादा प्रैफर नहीं करता हूँ as compared to wireless nagband बट हाँ guys अगर यह है ओपो एंको बट्स है तो मैं definitely बोल रहा हूँ कि बहुत सही लागा मेरे को सुरवात करते है शुरू से तो इ मैंने आपको बोला one floor से गिर गया यह और इसे कुछ भी नहीं हुआ है बिल्कुल सेम ठीक था गया तो इसमें मेरे को कोई problem नहीं है यानि इसकी quality अच्छी है और यह जो है इसका case इसकी जो खुलने बंद होने की भी आवाज भी अच्छी है sound भी अच्छी है और खुलता ब इस बहुत ही जबरदस्ता है चाहिए वो neckband की बात करें क्योंकि neckband भी है मेरे पास और birds की बात करें वो भी तो guys यह बहुत comfortable होते हैं आप इसने कान में लगा हो बिल्कुल easy to fit हो जाते है बहुत अच्छी तरीके से देखो यह small size की है तो आपको कोई problem नहीं होती है कान में और ना आपको यह heavy लगते है बहुत light weight है ठीक है इसका जो angle है बिल्कुल कान में अच्छी तरह जाता है तो आपको कोई problem नहीं होगी ठीक है और white रंग में है तो अच्छा ही लगता है white बुरा नहीं लगता है बहुत अच्छा लगता है कानों में तो यह चीज है और easy to यह बहुत अच्छी है और खासकर इसका जो size है बहुत ही ज़्यादा छोटा है बहुत ज़्यादा अब देख रहो यह मेरी दो इंगली की size के वराबर का है तो यह easy to carry भी है तो आप pocket वगेर में रख सकते हूं next आ जाते है sound quality तो मैं सच बता रहा हूं guys मैं न मेरे पास nothing year one भी जो 6000 प्राइज है जिनके 5000 प्राइज है मैं उससे भी संतुष्ट नहीं हुआता satisfied नहीं हुआता लेकिन guys इनका दाम 17800 रुपे है और 17800 रुपे में क्या amazing sound करते guys like bass vocals सब चीज troubles सब चीज बिलकुल perfect आप अगर इसका price को side कर दे और किसी को बताएं एक पर आवास सुनाएं तो वो easily इसे 3000 प्लस बोलेगा कि 3000 से ऊपर के TWS है easily because यार इसके जो sound से बहुत ही crystal clear है आपको अच्छा bass सुनाई देगा कोई भी चीज over boost नहीं है जैसे अगर आप bass की बात करें कि यह नहीं कि धम धम वाली बहुत तेज आवा आ जाएगी ऐसा नहीं बहुत easy to clear सुनाई दे बात कर जाए तो ना वो ज्यादा है और ना कम है बिल्कुल थंब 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 अच्छा आता है ठीक है और dolby का support है तो यह भी बहुत अच्छी बात है ठीक है तो मैं build quality में बोलू हूँ हूँ अगर आप TWS देख रहे हो under 2000 या under 3000 भी देख रहे हो ना तो आप इसे ले सकते ह value for money है next हम बात करते है battery backup की तो इसके अंदर हमें 24 hours का claim करती है oppo कि हमें इसे 24 hours का charging time मिल जाता है हम दोनों earbuds को 24 hours तक use कर सकते है तो ऐसा तो मैं कह नहीं सकता हूँ क्योंकि मैं बीच में charge कर लेता हूँ यार लेकिन हाँ यह है कि यह जो है ना यह easily हमेरे साड़े तीन घंट बेकप आ जाता है साड़े तीन कह सकते हो चार तो नहीं ठीक है क्योंकि मैं थोड़ा loud सुनता हूँ मैं 87% पर लगा के मस्त सुनता रहता हूं तो ठीक है तो इस वज़े से साड़े तीन घंटे एक चल जाता है और इसे फिर इसके अंदर चोड़ दिया तो चार बार तो चा यह विकॉज आपको इसके अंदर मिलता है Bluetooth 5.2 यह Bluetooth 5.2 लेटेस बिल्कूल मिलता है जो कि आजकर देखने को नहीं मिलता है 5.1 5.1 मिलता है तो इसमें 5.2 है यानि connectivity भी बहुत अच्छी है जैसे इसको open करता हूं यह तुरंत ही connect हो जाते और जैसे बंद करता हूं वैसी disconnect हो है क्योंकि असल में लोग यह खरीदते TWS उन्हें सबसे जादा battery में issue मिलता है कि left side में जो होता है 70% drain हो जाती battery और right side में 40% तक show कर देती है तो यह चीज इसमें मेरे को बिल्कुल भी देखने को नहीं मिली है जो कि मेरे ख्याल से बहुत अच्छी बात है ओपोखी ठीक है तो overall बात करी जाए गाईज तो यह कैसा है 2000 में मैं यह बोलूँ है 1700-1800 रुपे में यह one of the best TWS बन जाते है in my opinion because आपको इसके अंदर हर्चीज मिल जाती है और price भी बहुत ही कम है उपर से looks भी बहुत तगड़ा मिलता है मैंने अपने father को दिखा है तो वो यह कह रहे कि यह साबुन जैसा क्या है because यार उन्हें जादा नहीं पता basically ठीक है तो मतलब यार बहुत ज्यादा unique सा दिखता है कोई भी अगर आप ऐसे रग दोगे तो देखरो यार बहुत छोटा सा और बहुत अच्छा सा cute सा लगता है तो हाँ girls को gift लेने के लिए तो बहुत ही best है ठीक है build quality के बारे में मैंने आपको बताई दिया है फिर भी अगर कोई question हो बाकी आपके तो आप comment box में पूछो मैं बिलकुल reply दूँँगा और अगर चैनल अच्छा लग रहा हो ये तो subscribe कर देना ऐसी बड़ीय बड़ीय वीडियो मैं आपके लिए लेता हूँगा मिलते है next वीड